Bangalore IT-AT ने अपने एक judgment में ये कहा कि किसी institution के अंदर यदि वेदों की knowledge students को दी जाती है तो वेदों की knowledge किसी धरम से correlate करके नहीं देखी जा सकती। इस case के अंदर CIT exemption ने institution को ये कह करके ATG के exemption को deny किया था कि इस institution के अंदर वेदों की knowledge दी जा रही है और वेदों की knowledge जो है वो हिंदू धरम से related है। तो पहली बात तो ITAT ने ये कही कि वेदों की knowledge खाली एक religions से जोड कर नहीं देखी जा सकती। और इस case में ये भी कहा ITAT ने कि जो हिंदू है वो कोई धरम नहीं है वो एक way of life है वो एक religion से भी उपर उसका स्थान जो है वो ITAT ने इस case के अंदर रखा। Thank you friends.